माउंटिन बैन के नाम से देश में फेमस दशरत मांजी का परिवार बदहाली के आंसु बहा रहा है। मांजी की बदौलत बिहार के गहलोर गाउं में काफी कुछ बदला लेकिन नहीं बदली तो उनके परिवार की आर्थिक स्थिती दशरत मांजी का परिवार आज भी जैसे दैसे गुजर बसर कर रहा है। वहीं लोगों ने दशरत मांजी के इस जुनून को देखकर उन्हें पागल भी कहना शुरू कर दिया था। 1960 से साल 1982 तक बिना किसी आधुनिक मशीन के दशरत मांजी पहार काटने में जुटे रहे और सिर्फ छेनी हतोरे की मदद से पहार का सीना चीर दिया। इन 22 सालों में दशरत मांजी ने आम लोगों के लिए जो रस्ता तयार किया उससे दूसरे गाउं तक जाने के लिए लोगों को 40 किलो मीटर की दूरी कम हो गए। भले ही आपको ये दूरी कम लगे लेकिन जब आप पहार की उचाई और चौडाई जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि दशरत मांजी का प्यार अपनी पतनी के लिए कितना रहा होगा। मांटन मैन के नाम से जाने वाले दशरत मांजी ने 25 फीट उचे, 30 फीट चौड़े और 360 मीटर लंबे पहार को तोड़कर दुनिया को महबत की निशानी पेश की। पहार दरार था उसमें माटव के घाड़ा खाना लेकर जा रहा था जो घड़ा फुट गिया कि अबहारी पिता जी मुटकर देकले का हुआ तो पहारीय में टक्रा करके फुटगी अगा तो गिल गिया पानी पानी तो उनोग ऊजंवारी बाइधर रह गिया पहारी परो यह बज़ा से तीन बकड़ी बेचके उन जिरगण बजार से चेनी हतावड़ी ला करके काम करने लगा तो सब अदमी गहलोर के आप चाहे उसका परिवार कदियाई तो पागल हुग गया है कहीं यह कदमी से रास्ता बनेगा आहरा नहीं है कि माटी भीग देगा इस पाथल है माउंटन मैन के बेटे भागी रथी मान जी ने अपनी आर्थिक स्थिती को लेकर परिशानी व्यक्त की वें कहते हैं कि उनके पिता की बायोपिक बनाने आए कई फिल्म निर्माताओं ने उन्हें छूटा भरोसा दिलाया लेकिन मदद किसी ने नहीं की अमीर खानाया बहुत अजमी जुटा खुब विचिंत्र कपड़ा के घर कागज के घर बनाया उसमें छोव अदमी हम लोग कुर्सी पर बैठा तो एक गोचादर दिया आओ है लड़ू हाथ वाम दिया देखिए अफसोस नहीं लगेगा हमारे पिता जी पर काई करोर कमाया हम लोग को का मिला उस तो गच के गिया दूपर से देंगे उदे देता तो तो अनांद रहते है आग तक उसको पता हाई कि फिर लोटके जाए ने गहला और तो काम हो गिया उसका फिल्म मांजी दा मांटेन मैन के बाद भले ही अबिनेता नवाज उद्दीन के करियर ने सफलता के कुलांचे मारे हो फिल्म ने भले ही मुनाफा कमाया हो लेकिन दश्रत मांजी के परिवार की हालत वैसे की वैसी ही है दश्रत मांजी का परिवार अभी भी गरीबी से जू